मैं सर।
आइए।
नमस्ते सर।
नमस्ते, बैठिए।
Thank you sir.
अपने बारे में कुछ ऐसी बातें बताइए कि हम लोग बातचीत आगे कर सकने में सक्षम हो।
सर मेरा नाम हिमांशु है। मैंने अपनी टेंथ और ट्वेल्थ की एजुकेशन जोधपुर के N A senior secondary school से की है। उसके पश्चात मैंने अपनी ग्रेजुएशन इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग में बीकानेर गवर्नमेंट कॉलेज से अपनी की है। वर्तमान में मैं तीन साल से तहसीलदार कार्यालय बापिणी में कनिष्ठ सहायक के पद पर कार्यरत हूँ और मेरी हॉबी बैडमिंटन खेलना है सर।
इतना शानदार इंजीनियर कनिष्ठ सहायक के पद के लिए किसी भी सरकारी नौकरी के लिए फॉर्म भरेगा ही क्यों?
एक्चुअली वर्तमान की जो जैसी परिस्थितियाँ हैं, बेरोजगारी लगातार बढ़ती जा रही है और जो गवर्नमेंट जॉब्स की अपॉर्चुनिटी अपने आप में कम होती जा रही है। इस वजह से सर बीटेक के दौरान ही मेरी जॉब लग गई थी करने के दौरान ही, और जब जैसे ही पास आउट हुआ तो मैंने सोचा जॉब करते करते साथ में आगे तैयारी करेंगे, अगर काबिलियत होगी तो आगे अच्छी जॉब पर लग, लग जाएंगे। इसलिए सर मैंने इसको चूज़ किया।
ठीक है, तो अब आप आरएएस बनना चाहते हैं, प्रशासनिक अधिकारी बनना चाहते हैं, है ना?
बिल्कुल सर,
तो आपके पास तहसीलदार साहब भी काम करते होंगे, है ना?
बिल्कुल सर,
उनसे बहुत कुछ सीखा होगा आपने।
बिल्कुल सर।
उनसे कौन कौन सी तीन चीज़ें आपने सीखी हैं जो आपको लगता है कि एक प्रशासक के लिए बड़ी अच्छी काबिलियत होनी चाहिए, चाहे उनमें हो या ना हो, मैं उसकी बात नहीं कर रहा हूँ। उनको देख के लगता है ना कि ये इसमें होता तो और भी बेहतर हो सकता था, या इनमें पहले से ही है, तो कौन कौन से तीन गुण है?
ओके सर। वर्तमान में जो हमारे तहसीलदार जी हैं वो अभी लास्ट आर एस दो हज़ार सोलह बैच के यंग ऑफिसर हैं। उनसे मैंने जो क्वालिटी सीखी है वो पूरे ऑफिस को एक एज अ फैमिली की तरह ट्रीट करते हैं और हर स्टाफ से मिलजुल के काम करते हैं। तो वो मुझे मतलब जो पद सोपान की व्यवस्था है उसको छोड़कर टीम संस्कृति को जो बढ़ावा देते हैं, तो वो मुझे काफ़ी अच्छी स्पिरिट लगी।
ठीक है, ए, एक बात हो गई। दूसरी,
उसके अलावा लीडरशिप की क्वालिटी उनके अंदर बहुत अच्छी है। जैसे हम हमसे अगर कोई गलत काम हुआ है या कुछ करने में कमी रह जाती है तो वो हमारे ऊपर उस चीज़ को ना डाल के खुद से उसको उसकी जिम्मेदारी लेते हैं। तो ये भी मतलब हमें हम सबको एक डायरेक्शन में लीड करते हैं, तो ये भी मुझे उनकी काफ़ी अच्छी लगी बात। उसके अलावा ईमानदार है, हर चीज़ जनता के प्रति समर्पित है, कोई भी काम लेके आते हैं तो उनका काम फटाफट से जल्दी से जल्दी करने की कोशिश करते हैं।
एक लीडर और एक बॉस, दोनों में क्या अंतर होता है, मूल अंतर?
जहाँ तक मैं समझ पा रहा हूँ सर, लीडर जो हमें आ, किसी डायरेक्शन में लीड करता है कि हमें इस संगठन को किस दिशा में लेके जाना है, और
ठीक है, बॉस लीड नहीं करता इन सब बातों में।
बॉस भी लीड करता है सर, सॉरी सर मैं बता नहीं पाऊंगा।
अच्छा, लीडर और एडमिनिस्ट्रेशन, इन दोनों में क्या फ़र्क होता है एडमिनिस्ट्रेटर में?
एडमिनिस्ट्रेशन के मूलभूत कार्यों में सर लीडर का काम आता है, आपको संगठन को लीड करना होता है हर चीज़ हर क्षेत्र में, चाहे वो
तो बड़ा अम्ब्रेला कौन सा है, लीडर अम्ब्रेला है या एडमिनिस्ट्रेशन अम्ब्रेला है?
एडमिनिस्ट्रेशन बड़ा अम्ब्रेला, इसके अंदर लीडरशिप की क्वालिटी उसमें होनी चाहिए जो एडमिनिस्ट्रेटर होता है उसके अंदर।
इस कोविड के दौरान आप में क्या इम्प्रूवमेंट हुआ या आप में क्या बदलाव आया?
कोविड की सिचुएशन के दौरान सर मैंने आ, इस दौरान हमारे साथ ड्यूटी तो लगातार ऑफिस में रहती थी, हम लगातार इस मतलब आमजन के लिए काम कर रहे थे। इस दौरान मैंने खाली समय में हॉबीज़ डेवलप की कुछ, जैसे पेंटिंग है, इसके अलावा बैडमिंटन खेलना भी उस टाइम मैंने शुरुआत किया शाम को या सुबह। उसके अलावा मैंने स्वास्थ्य के प्रति ध्यान देना स्टार्ट किया कि ताकि मैं फिजिकली फिट रह सकूं, ताकि कोविड जैसी अगर हो भी जाए तो भी मैं इससे बच सकूं। उसके अलावा परिवार का इम्पोर्टेंस क्या होता है ऐसी परिस्थितियों में, परिवार के लोग किस तरह से हमारी हेल्प करते हैं इस चीज़ में, उसके प्रति मैं मतलब बढ़ा है सर।
अच्छा, तो क्या लगा आपको इंटरव्यू देने के बाद?
फैक्ट्स और करंट्स पे थोड़ी मेरी वीक है पोजीशन।
कमजोरियों पर ही ध्यान काहे देते हो, मजबूत पक्ष क्या रहा इंटरव्यू का?
मजबूत पक्ष सर ये हो सकता है कि मैं जिस ऑफिस में काम कर रहा हूँ वो इससे संबंधित है। उसके अलावा मेरा बैकग्राउंड जो है एजुकेशनल बैकग्राउंड में ठीक अच्छे परसेंटेज है, वो हो सकता है सर।
ठीक है, तो अच्छी बात है, कई सारी अच्छी बातें हैं, तो ख़राब पर ही ध्यान देना ज़रूरी तो है नहीं, है ना।
ओके सर।
कमज़ोरी और मजबूती दो पक्ष होते हैं किसी व्यक्ति के। आपके बहुत सारे मजबूत पक्ष हैं, लेकिन मजबूत पक्ष तो हैं ही, कुछ कमज़ोर पक्षों के लिए ही आप आए हैं जोधपुर से यात्रा करके, है ना। तो ये हो जाता है, कई बार होता है कि पाँव पर कुल्हाड़ी मारना और कई बार होता है कुल्हाड़ी के ऊपर बैठ जाना, है ना। तो दोनों में दिक्कत ये है, तो क्यों हम कुल्हाड़ी के पास ही क्यों जाएं, और कोई वजह नहीं है, कोई मतलब नहीं है। आपका प्रेजेंस ठीक है, आपकी एंट्री शानदार है, आप दिखते अच्छे हैं, आपका ड्रेसिंग सेंस बड़ा अच्छा है, आप बैठे बहुत अच्छे तरीके से हैं, आप जवाब का फ्लो आपका अच्छा है, घबराने की कोई वजह नहीं। जहाँ जहाँ आपको आंसर नहीं आ रहा है वहाँ वहाँ आप अल्ट्रा अपोलोजेटिक हो जा रहे हैं, जैसे आपने कोई गुनाह कर दिया है। गुनाह नहीं है ये, बहुत सारी चीज़ें हमें तो पूछना है केवल, तो हम तो कुछ भी पूछ सकते हैं, है ना। ज़रूरी थोड़ी है कि सारी चीज़ें सबको पता ही हो, और नहीं पता होना गुनाह नहीं है, माफ़ी मांग के आगे बढ़िए, ठीक है ना।
ठीक सर।
बहुत ज़्यादा उस समय देख रहा हूँ कि आपकी वॉइस कम हो जा रही है, कॉन्फिडेंस खत्म हो जा रहा है, तो ये सब चीज़ नहीं होनी चाहिए।
कॉन्फिडेंस कम होता है सर, कोई क्वेश्चन नहीं आता है तो ठीक सर।
सॉरी सर, नहीं पता है, मैं कोशिश करूँगा, या पढ़ना चाहिए था सर, पढ़ा नहीं है, माफ़ी चाहता हूँ, है ना। इस तरह के शब्दों का प्रयोग, वो लोग भी इंसान ही होते हैं, और आपको और प्रमोट करने के लिए और चयन करने के लिए ही इंटरव्यू बोर्ड होता है, रिजेक्ट करने के लिए नहीं बैठा है, ठीक है।
सही सर।
और घबराना नहीं है, घबराना किसी बात के लिए नहीं है, क्योंकि कुछ खोने के लिए नहीं है, आप ऑलरेडी एक सुरक्षित पद पर हैं, इससे नीचे तो नहीं जाएंगे ना। ऐसा तो नहीं है कि इंटरव्यू में नहीं हुआ तो डिमोशन हो जाएगा, ऐसा तो नहीं है। कई लोगों के पास तो ये भी नहीं है, तो उनका डर तो वाजिब दिखाई देता है। आपके पास डरने की कोई वजह नहीं है। आप हमारे ख्याल से, हमारे अनुभव से आप बड़े शानदार कैंडिडेट हैं, ठीक है। आपका कोई सवाल?
हाँ ठीक है, कुछ नहीं सवाल है सर।
ठीक है, तो जाइए, ऑल द बेस्ट, एकदम कॉन्फिडेंस के साथ जाइए, है ना, दबंगई के साथ उत्तर देना है।
ठीक है सर. Thank you sir. Thank you sir. Okay sir.